अस्सलाम वालेकुम, welcome to PremiumVirtualLearning। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। Today we gonna start economic 401 GDP solution, so let get start. हमारी जीडीपी 5 मार्क्स की है और इसकी स्टार्टिंग डेट 10 जुलाई है और 14 जुलाई ड्यू डेट है, ठीक है। तो स्टार्ट हम करते हैं अपने क्वेश्चन से। फोर मेजर इकोनॉमिक प्रॉब्लम के बारे में हमें क्वेश्चन आया है अनएम्प्लॉयमेंट का, ठीक है। अनएम्प्लॉयमेंट की टाइप पूछी गई है। तो हम पहले केस स्टडी करते हैं। हमारे पास केस क्या है, मैं रीड नहीं करती, डायरेक्ट समरी बताती हूँ कि केस किस बारे में है। असद है एक बंदा जो प्रिंटिंग कंपनी में जॉब करता है और उसकी जॉब जो है प्रिंटिंग की थी, तो डिजिटल शिफ्टिंग हो गई न्यूज़पेपर की डिजिटल प्लेटफॉर्म की तरफ। तो इससे उसकी जॉब पर यह इफ़ेक्ट हुआ कि उस जैसे और एम्प्लॉयज़ भी उनकी जॉब पर बहुत इफ़ेक्ट हुआ कि जो है डिजिटल हो गई न्यूज़ की रिपोर्ट सारी, तो वो जो है उसके पास अब वो स्किल नहीं है कि वो डिजिटली परफॉर्म कर सके, तो इस वजह से वो जो है अनएम्प्लॉय हो गया, उसको अपनी जॉब छोड़नी पड़ी। अब हमारे पास क्वेश्चन क्या आता है, By keeping in view the above mentioned case, identify the type of unemployment that Asad faced in the transformation of the printing mode. ठीक है, तो हमने बताना है कि हमारी इसमें असद को कौन सी अनएम्प्लॉयमेंट फेस करनी पड़ी है। तो सबसे पहले हम पहले फोर मेजर इकोनॉमिक प्रॉब्लम को मेंशन करते हैं, थोड़ा डिटेल करके आंसर लिखें तो अच्छा इम्पैक्ट पड़ता है। तो हमारे पास फोर मेजर इकोनॉमिक्स प्रॉब्लम है, inflation, unemployment, balance of payment problem and lack of growth. ये चार हमारे पास अनएम्प्लॉयमेंट की, ओ, sorry, economic, four major economic problem है जिसमें हमारे पास क्वेश्चन आया है अनएम्प्लॉयमेंट का। ठीक है, तो हम पहले क्या करेंगे, अनएम्प्लॉयमेंट को ही आगे लेके चलेंगे, बाकी टाइप्स को डिफाइन करने की ज़रूरत नहीं। अब हमारे पास देखें तो टाइप्स हमारे पास अनएम्प्लॉयमेंट की आती हैं। हमारे पास 5 टाइप्स हैं अनएम्प्लॉयमेंट की, जिसमें सबसे पहली है फ्रैक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट, दूसरा स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट, फिर साइक्लिक अनएम्प्लॉयमेंट और रियल वेज अनएम्प्लॉयमेंट और टेक्नोलॉजिकल अनएम्प्लॉयमेंट। ठीक है, तो अब हम बारी बारी सबको देखते हैं कि पहली वाली क्या है। फ्रैक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट वो होती है जो टेम्प्रेरी अनएम्प्लॉय हो बंदा, ठीक है, टेम्प्रेरी तौर पर अनएम्प्लॉय हो, फिर उसकी जॉब दोबारा कंटिन्यू हो जाए, लेकिन टेम्प्रेरी तौर पर वो अनएम्प्लॉय हो जाए। तो असद के केस में ये नहीं है, असद तो परमानेंटली अनएम्प्लॉय हो गया है क्योंकि उसका वो बिल्कुल शिफ्टिंग हो गई है। दूसरा हमारे पास है स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट, जिसमें क्या होता है, change in structure of economy result in mismatch between skill and education. तो ये हमारा असद के केस से मैच करता है। बाकी टाइप्स देखते हैं कि कुछ और तो नहीं इसमें परफेक्ट बैठती। थर्ड हमारे पास है साइक्लिक अनएम्प्लॉयमेंट में आता है डिमांड डेफिशिएंट अनएम्प्लॉयमेंट, कि डिमांड हमारी डेफिशिएंट हो जाती है, सप्लाई ज़्यादा हो रही होती है और डिमांड कम हो जाती है। डेफिशिएंसी समझ आता है, डेफिशिएंसी हो गई है डिमांड, ठीक है। ये जैसे कोरोना वायरस आया था तो हमारे पास डिमांड कम हो गई थी, ऑनलाइन जितनी भी थी, सॉरी जो ऑफलाइन मार्केट थी सारी उसकी डिमांड कम हो गई थी, हर कोई ऑनलाइन की तरफ शिफ्ट हो गया था, तो ये उसमें आता है। दूसरा रियल वेज को देखें तो हमारे पास occur when the real wage for a job are set above the equilibrium level result in excess supply of labour. तो हमारा क्या है इसमें जो है सप्लाई ज़्यादा हो जाती है, सप्लाई ऑफ लेबर ज़्यादा हो गई है, जिसकी जो कि हमारा क्या हुआ है, एक सेट अबव जो इक्विलिब्रियम प्राइस है उससे हमारा एक्सीड कर जाती है सप्लाई ऑफ लेबर, सही है। नेक्स्ट हमारे पास आता है टेक्नोलॉजिकल अनएम्प्लॉयमेंट। इसमें क्या है, by replacement of worker by machine. Technology से समझ आती है कि एडवांस टेक्नोलॉजी आ गई है, अब मशीन की जगह, लोगों की जगह मशीनें काम कर रही हैं, ठीक है। तो ये जो है इसमें इसकी वजह से लोग अनएम्प्लॉय हो जाते हैं, तो ये वाली टाइप आ गई। तो हमारे पास ये सारी टाइप्स हैं। अब असद के केस में हमारे पास स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट जो है मैच करती है, क्योंकि उसका स्किल जो है मिसमैच हो गया उसकी एजुकेशन से। अब हमने आंसर ऐसे लिखना है, पहले क्वेश्चन हमारे पास जो है उसका आंसर हम लिखेंगे, Asad face structural unemployment in the case because of mismatch between his education and skill. Mismatch हो गई उसकी एजुकेशन और स्किल, इस वजह से असद ने फेस की अनएम्प्लॉयमेंट, स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट फेस की, ठीक है। तो हमारे पास सेकंड है, अब इसका हमने सोल्यूशन भी प्रोवाइड करना है कि हमने इतना डिटेल में उसको लिखते नहीं है, बस एक दो नंबर का वो सवाल था इसलिए उसका बस इतना ही मेंशन करें कि क्यों, कौन सी टाइप है और क्यों है, ठीक है। उसके बाद जो हमारे पास हमने मेंशन करने हैं बाकी सोल्यूशन वो है हमारे पास कि क्या क्या असद को करना चाहिए। तो मैंने मेंशन की है कुछ सोल्यूशन जिसमें है एक्सेस स्किल, स्किल को एक्सेस करें, रिसर्च इन डिमांड स्किल के मतलब रिसर्च करें कि कौन सा इन डिमांड स्किल है। उसके बाद परस्यू करे ट्रेनिंग और एजुकेशन ले उस स्किल की जो डिमांड में है। फिर बिल्ड करे प्रोफेशनल नेटवर्क, बड़े बड़े जो लोग हैं उनके साथ अपना ताल्लुक़ बनाए कि उसको आसानी से जॉब मिल जाए। गेन प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस, थोड़ा सा प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस लिए, फ्री लॉन्चिंग के प्लेटफॉर्म पे जाए, अपवर्क, फाइवर इस तरह के प्लेटफॉर्म है डिफरेंट, वहाँ पर जाए, थोड़ा सा अपना प्रैक्टिस बनाए, ठीक है। कवर बनाए, कवर लेटर, एक अच्छी सी प्रोफाइल बनाए, अपना सीवी बनाए, उसके बाद स्टे अपडेटेड, अपडेटेड रहे। ये मैंने कुछ पॉइंट मेंशन कर दिया, आपकी मर्ज़ी आप इसको किस तरह लिखते हैं, ग्रुप बनाते हैं, पैराग्राफ बनाते हैं या पॉइंट लिखते हैं। थोड़ा सा इसमें चेंजेस करनी है, एज इट इज़ बिल्कुल नहीं लिखना वरना मार्क्स कट जाएंगे आप लोगों की, क्योंकि कॉपी पेस्ट पे मार्क्स नहीं मिलते। तो थोड़ी सी सिनोनिम्स एंटोनिम्स डालकर इसको चेंज करके आपने अपना रिजल्ट बनाना है, ठीक है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, मेरे चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें कि न्यू आने वाली जीडीपीज़ और असाइनमेंट के सोल्यूशन आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।